अब भाई सरे ने तो सोगत है आप सबीको मारे नीव ब्लॉग में तो गाईच अभी हम लोग चल रहे हैं अपने सफेद घोड़े में मैटी लगाने जो की घास वाले मैटी है तो गाईच देखने में काफी अच्छा है तो गाईच अभी इसको चल रहे हैं इस तरफ और उस अब उस्तरब देख सकतो हो अभी मैं वैसे रख की चेक कर रहा था जो कि पहले इसका री लिव ले खोला था अभी इसका धकन बाहने नहीं है तो आज बाहन देंगे तो गाइज अभी चल रहे हैं इस पर कटिंग करके तीन पीसे जो कि लगभग तीन साधी तीन सुरुपे का मिले था तो भी इस तरफ उस तरफ लगाएंगे बस इसमें तो जब लगाने में काफी समय लगता है तो बिचल रहे हैं इस पर धरते हैं तो उसके बात कटिंग करेंगे तो गैज अभी दिखाते हैं आपको जो कि यहां आरी आरी सकटिंग करना पड़ेगा जो कि उपर कि इसमें यहां तक पहुंच रहाए ऑघ इस तरफ सीधर फोट रह तो धया रहा है तो काइश हवी कटिंग कर लेते हैं तो मिलते हैं हम लोग कटिंग्ग कर रहे जोकि आर्या री बड़ा था और लंबा-लंबा में भी बड़ा है तो भी इसकी कटिंग करेंगे जो कि साधी इंच, साधी-चार इंच की लगवा कटिंग हो रही है जो कि पूरा बराबर है भी हम राइसमील की छोरी रखें इस पर तो गाई जब हम कटिंग कर रहे हैं तो गाईज अभी इस तरफ इतना फेट हो चुगा है उस तरफ अभी इस तरफ इतना कटिंग करेंगे उस तरफ इसका डिजाइन यह वालम बनाएंगे जो की अलग से इस पर रख के करेंगे पूरा ऐसे जिस तर डिजाइन है तो गाईज इवालगा हो चुगा है जो की इन्दम सही हो चुगा है उस तरफ भी तो गाईज अभी चल रहे हैं यहाँ कर्टिंग कर देंगे अभी इवाला काटेंगे तो लगाएंगे तो गाइज अभी इस तरफ इतना सेट कर दिये हैं अब अलक से इतना इसी पर रखके काटके इसी में मिला देंगे तो गाइज अभी चलते हैं इस वाले मुटनाही करेंगे अभी उसका काटे नहीं उसमें भी थोड़ा से लगेगा तो गैज चलते हैं पहले इसको काटते हैं तो गैज अब इसमें एक समय से आ रहे हैं तो भी हमको यहां से नापके यहां तक पहले काटना पड़ेगा तो इस पे रखके तो इसको यहां से काटेंगे तो गैज पहले चलते हैं इसको यहां से यहां से यहां तक पहले इंचेफ से नापते हैं यहां से यहां से यहां से यहां तक करते हैं यह वाला से मिला देंगे तो गाईश पहले हम इसको नाप के आपको मिलते हैं तो आप से मिलते हैं तो जैसे गया है तो भी एमको अभी समझ मैं यहां है कि अभ्य हमको यहां से करने करेंगे ऑफ Having कद लेंगे तो इसमी मिलाक करेंगे ओ ओवालु भी यह वाला है कि तो गाइस अपको चुका है मैं इसी में कट की फेवे कीव चपकाना हैं अब इसको जाम करने के लिए कुछ सोचना पड़े गा तो भी हम जा रहें दिवान तो यहां थोड़ा मतलब समस्या है अच्छ लगाएंगे हाँ हो है अपना आयल रेटन वाला वह लेजर लेवलार का वैज अभी घोड़े को अच्छे से सजाएंगे लुग अच्छा देंगे घोड़े का वैज अफी जा रहे हैं तो आ जाते हैं तो मिलते हैं तो गाईज अभी हम एक बड़ा वाला फेब क्यूब और एक रेजी बॉंड लेके आएं और काटने के लिए इसको बिलेट लिए हैं जो कि गिर पड़ा तो गाईज अभी हम आच चुके हैं लेकर समान तो भी चलते हैं इसकी कटिंग करेंगे तो इस पर लगाएंगे तो गा बीडियो बना नहीं सकते हैं तो गाईज पहले कर लेते हैं तभी दिखाएंगे तो गाईज चलते हैं अभी कटिंग करेंगे तो आपको दिखाते हैं तो गाईज अभी चपका दिये हैं और यहां सकाट लिए हैं तो इसको यहां ऐसे पूरा मोड के चपका देंगे यह वा यह वाल चपक जाता है तो आपको दिखाते हैं तब तक वाला कर लेते हैं तो गाइंच अभी इस तरफ वाला कंप्लीट हो गया और उस तरफ दिखाते हैं तो अभी बैटी हटाते है तो आए इस तरफ भी कंप्लीट हो चुका है वही लग रहा है तो इसमें बीच बीच में च प году निमें या इस तरफ और इस तरफ कोचुगा है तो ऑफ चल रहे हैं इसे करेंगी तो वस और कुछ नहीं ऍस aitर तेया अभी देखो टेक्टर सीथ में है तो भी चलिंगी में तो यहां दर करेंगी सीर तर other हो जाए नहीं भीन जाता है तो चलते हैं आज अभी चपल तार्ग बैठेंगे तो आई जभी सी पोछ लेते हैं तो आई जभी चलते हैं दस जिल्फ मारते हैं बैठेंगे चड़ जा तो आई ज़ी तो गाइज अब काफे दिन के बाद इस्टार्ट हो चुका है तो पोड़ी देर दे इस्टार्ट हो जाता है तो तो आई जिसको अब चलते हैं सीधर खड़ा तैब देते हैं बहुत में भी तो तो खाइज अभी खड़ी करदिये हैं चल रहे हैं घर वाइन कि रच इतना ही मिलते हैं कल कि लोग में दिखेटर का लुक देख लो तो ऊठीज आज प्लाइब इतना ही तो भी फुलिस लाइट आज अ कि महां रखी है लाल नीली तो भी इसको भी लगाएंगे